कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। यूं तो हमारे इस कार्यक्रम में तमाम तरह की समस्याओं, तमाम तरह के मुद्दों की, तमाम तरह की नीतियों की और तमाम तरह के यहाँ पर विचारों की बात की जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर हम विषय, जो भी विषय होता है उसका एक मूल्यांकन भी करते हैं और साथ ही साथ समाधान भी बताते हैं। पर आज जो हमारा विषय है वो थोड़ा अलग हटके है, क्योंकि आज हम अपने देश के उस नेता की बात करने वाले हैं जिसके लिए अगर शब्द लिखें तो वो भी कम पड़ जाएंगे। कम इसलिए पड़ जाएंगे क्योंकि वो नेता की बताना, व्याख्या करना शब्दों में संभव नहीं है, और संभव इसलिए नहीं है क्योंकि खुद वो एक प्रसिद्ध पत्रकार और कवि रहे हैं। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं उन प्रधानमंत्री की जिन्होंने अपने आप में एक ऐसी मिसाल कायम की थी जिसकी आज भी लोग प्रेरणा लेते हैं, उनके सिद्धांत आज भी जाने जाते हैं। हार नहीं मानूंगा, राज नहीं ठानूंगा, ये शब्द देश के उन प्रधानमंत्री के थे जिनका नाम आज भी बड़े श्रद्धा के साथ और साथ ही साथ सम्मान के साथ लिया जाता है। अटल बिहारी वाजपेयी, जैसा नाम वैसे ही काम, जैसा उनका नाम था वैसे ही उनके काम करने की क्षमता भी अटल थी और वैसे ही उनके इरादे भी अटल थे। इसी बार वो हमारे देश के तीन बार प्रधानमंत्री बन चुके। हालांकि जो पहला कार्यकाल था वो बहुत छोटा था, गिने चुने दिनों में सरकार गिर गई थी। दूसरा कार्यकाल भी छोटा रहा, पर जो तीसरा कार्यकाल था वो उनका पूरा हुआ और इस तरह उन्होंने अपना जो कार्यकाल था वो तीन बार प्रधानमंत्री के रूप में निभाया। विदेश मंत्री भी रहे मोरारजी सरकार में और तमाम तरह के जो उनके नाम व्यवस्थाएं हैं, उनके नाम सिद्धांत हैं, उनके जो कार्यकाल के दौरान जो काम हुए हैं वो आज भी याद किए जाते हैं। ग्यारह बार लोकसभा सांसद और दो बार राज्यसभा सांसद, और उससे सबसे बड़ी बात सैंतीस सैंतालीस साल तक वो संसद के सदस्य रहे। अटल बिहारी वाजपेयी का नाम अटल बिहारी वाजपेयी ऐसे नहीं पड़ा था। उन्नीस सौ चौबीस में ग्वालियर के बटेश्वर गांव में उनका जन्म हुआ था, मध्य प्रदेश के, और वहां से फिर आगे बढ़ते हुए कानपुर में डीएवी में शिक्षा दीक्षा भी ग्रहण की और साथ ही साथ जब वो संचालक बने अपने संघ में महत्वपूर्ण भूमिका रही और भारत छोड़ो आंदोलन के समय वो लगभग लगभग तेईस दिन जेल में भी रहे। तो अटल बिहारी वाजपेयी केवल वो नाम नहीं है जो राजनीति की सबसे ऊंची कुर्सी पर जाके आसीन होता है। अटल बिहारी वाजपेयी वो नाम है जो छोटे से गांव से संघर्ष करते करते, अपनी व्यवस्था बनाते बनाते और लोगों की सेवा करते करते इस मुकाम तक पहुंचते हैं कि वही अटल बिहारी वाजपेयी आगे जाकर राजस्थान के पोखरण में तमाम देशों के विरुद्ध जाकर परमाणु परीक्षण करते हैं। और पोखरण परमाणु परीक्षण आज नॉर्मल बात नहीं है, सामान्य बात नहीं है। उस समय करना जब तमाम देशों ने हमारे ऊपर प्रतिबंध तक लगा दिए थे, उन प्रतिबंध के बावजूद अटल बिहारी वाजपेयी अपने सिद्धांतों से डिगे नहीं, क्योंकि मैंने कहा ना कि अटल बिहारी वाजपेयी को उनका नाम नहीं था, वो अपने सिद्धांतों से और अपने कामों की भी अटल थे। जो चीज सोच लेते थे उस चीज को पूरा करते थे। अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी जिसने बीजेपी को नया आयाम दिया। अटल बिहारी वाजपेयी वो नाम है जिसके विरोधी भी चर्चा करते थे, विरोधियों के ही प्रिय थे, क्योंकि उन्होंने कभी भी संसद में, जो कि देश के सबसे बड़े लोकतंत्र का एक घर है, वहां पर गैर मर्यादित शैली का उपयोग नहीं किया। कभी विपक्षियों पर उन्होंने कोई कटाक्ष नहीं किया। जैसे आजकल तो कटाक्ष होते रहते हैं, भाषा शैली इस तरह गैर मर्यादित हो चुकी है कि आप सुनेंगे तो आपको खुद सोच होती है। और यहाँ तक कि इसके लिए संसद में एक घोषणा भी कर दी गई, आदेश दिया गया कि आपको यहाँ पर अमर्यादित शब्दों का उपयोग नहीं करना है। इससे बड़ी विडंबना क्या हो सकती है। और अटल बिहारी वाजपेयी के समय का काल था जहां पर अटल बिहारी वाजपेयी की विरोधी प्रशंसा करते थे, उनकी रोचक छवि के कारण, उनकी रोचक प्रस्तुति के कारण और उनके मृदुभाषी होने के कारण। नेता बड़े अच्छे थे, उसमें कोई संशय नहीं है। कद्दावर नेताओं में उनकी गिनती होती है और बीजेपी को खड़ा करने में उनकी अहम भूमिका रही है। जैसे आज के समय में अगर बीजेपी के मूलभूत स्तंभ की बात करें तो यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी माने जाते, तो उस समय जो काल था वो अटल बिहारी वाजपेयी का काल था और लोग अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर वोट देते थे और उनकी शैली ऐसी थी कि विरोधी भी उनकी प्रशंसा किए बिना रह नहीं पाते थे। हालांकि उनके नाम के प्रसंग काफी बड़े-बड़े हैं, उन प्रसंगों की हम चर्चा यहाँ पर नहीं करेंगे, पर यहाँ पर यह जरूर बताएंगे कि अटल बिहारी वाजपेयी कौन थे। अटल बिहारी वाजपेयी वो राजनेता थे जिनके निस्वार्थ और समर्पण सेवा के चलते उनको देश के सबसे बड़े दूसरे सर्वोच्च सम्मान यानी पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। ये वही राजनेता थे जिसको उन्नीस सौ चौरानवे में सर्वश्रेष्ठ सांसद के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये वही राजनेता थे जिनको 2015 में देश के सर्वोच्च सम्मान यानी भारत रत्न से सम्मानित किया था, जो कि गिने चुने लोगों को ही मिलता है देश में। भारत का रत्न यानी सब देश के, विश्व के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश का रत्न अटल बिहारी वाजपेयी।
अटल बिहारी वाजपेयी के काम और कार्यकाल की चर्चा तो आज भी लखनऊ की गलियों में होती है। जब लखनऊ की हम चौक की गलियों में जाते हैं और जब वहाँ विकास की बात करते हैं, जहाँ पर व्यवस्था की बात करते हैं, वहाँ पर एक ऐसी व्यवस्था की बात करते हैं जो अब तक नहीं हो पाई थी, तब भी लोग चर्चा करते हैं कि हाँ वो अटल जी थे जो लखनऊ के सांसद रहते, उन्होंने ऐसे काम कर दिए जो आज भी याद किए जाते हैं। हालांकि राजनाथ सिंह आज लखनऊ के सांसद हैं, पर आज भी लखनऊ के लोगों के दिलों में, उनके जहन में अटल बिहारी वाजपेयी जी के लिए जो उनकी स्मृति है वो आज भी विद्यमान है। कारण कि उन्होंने देश में की बात करें, चाहे अपने संसदीय क्षेत्र की बात करें, चाहे विधायकी क्षेत्र की बात करें, और चाहे उनके पूरे देश की जब प्रधानमंत्री बने तब की बात करें, उन्होंने हर चीज़ को बहुत मूल्यांकन के साथ और किसी भी चीज़ को उन्होंने हल्का नहीं लिया। और उनके लिए जिला हो, संसदीय क्षेत्र हो, देश हो, राज्य हो, सब बराबर थे। जितना ध्यान वो एक संसदीय क्षेत्र पर रखते थे, उतना ध्यान राज्य पर भी रखते थे, उतना ध्यान अपने देश पर भी रखते थे। और देश पर ध्यान रखने का कारण ये था कि भारत को विश्व शक्ति बनाने की दिशा में उन्होंने राजस्थान के पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था। ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जिन्होंने तमाम ऐसे कीर्तिमान स्थापित किए जो आज तक संभव नहीं है। ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जब ऑपरेशन विजय हुआ था, जब हमने अपने क्षेत्र में कब्जा करके चौकी बनाए लोगों को कारगिल और द्रास में जाके मार गिराया था। ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जो ऑपरेशन विजय की आधारशिला के मूलभूत आधार थे। ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जो कि जनसंघ के संस्थापकों में एक थे। ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जिनका नाम आज भी श्रद्धा और समर्पण और सम्मान के साथ लिया जाता है। और ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जिनके विरोधी भी चर्चा करते थे। ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र महासंघ में एक प्रधानमंत्री रूप में हिंदी में भाषण दिया था। ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जिन्होंने भारत की छवि एक वैश्विक स्तर पर मजबूत बनाई थी। ये अटल बिहारी वाजपेयी थे जिन जो दुनिया में अपना एक अलग कद लेके माने जाते थे। आज पड़ोसी देश में, चाहे पाकिस्तान की बात करें, चाहे श्रीलंका की बात करें, चाहे चीन की बात करें, उस समय भी हमारे पड़ोसी देश हुआ करते थे। और जो टकराव आज के समय में पहले भी हुआ करता था, तब उस समय भी अपने लोगों के साथ किस तरह, अपने पड़ोसियों के साथ किस तरह काम करना है, किस तरह उन उनके साथ सामंजस्य बैठाना है, ये अटल जी से बेहतर कोई नहीं जानता था। और तब आपको बता रहे, तब भी लगातार उनकी चर्चा विदेशी पड़ोसी मुल्कों में भी होती रहती थी।
और मोरारजी देसाई के कार्यकाल में जब वो विदेश मंत्री थे तो उन्होंने तमाम ऐसे कीर्तिमान स्थापित किए, तमाम ऐसी नीतियां बनाई जो आज भी हमारे देश के धरोहर हैं। और अटल बिहारी वाजपेयी अपने आप में इतने बड़े कवि थे कि तमाम बड़ी-बड़ी कविताएं उन्होंने लिखी, यहाँ तक कि छात्र जीवन में कविताएं लिखी। और उनके कुछ जो शब्द हैं जो आज भी प्रमुख होते हैं और आज भी उन शब्दों से उनकी पहचान है, जो कि मैंने आपको बताया कि हार नहीं मानूंगा और रार नहीं ठानूंगा, ये अटल जी के ही शब्द थे, जिनके चलते अटल बिहारी वाजपेयी ने देश ही नहीं पूरी दुनिया में एक अलग छवि बनाई थी। मैं यहाँ पर किसी प्रधानमंत्री की छवि की तुलना करने नहीं बैठा हूँ और ना इसकी तुलना कर रहा हूँ, पर मेरा यहाँ पर केवल और केवल एक, एक हमारा कार्यक्रम केवल एक नमन है उन अटल बिहारी वाजपेयी को, जिन्होंने हमारे भारत देश को नए आयाम दिए, जिन्होंने हमारे भारत देश को वैश्विक पहचान दी, जिन्होंने हमारे भारत देश को एक विश्व शक्ति के रूप में दुनिया के सामने जनवाया। इसने हमारे देश को एक ऐसे देश के रूप में बताया कि हाँ, अगर कोई हमारे क्षेत्र में कब्जा करेगा तो हम उनको पर्वतों पर जाकर मार गिराएंगे और भगा देंगे और उनके ये मंसूबे कभी कामयाब नहीं होने देंगे, जैसा कि उन्होंने कारगिल में किया कराया था। अटल बिहारी वाजपेयी 18 में उनका निधन हुआ, पर उस निधन के बावजूद उनकी चर्चा आज भी विद्यमान है। उस निधन के बावजूद वो आज दुनिया में नहीं है, पर उसके बावजूद अटल बिहारी वाजपेयी आज भी राजनेताओं के जहन में है। और आज भी जब भी राजनीति की मजबूत शैली की बात होती है, आज भी राजनीति के महत्वपूर्ण सिद्धांतों की बात होती है, आज भी राजनीति में एक मर्यादित भूमिका की बात होती है, तो आज भी कहा जाता है कि अटल बिहारी वाजपेयी से बेहतर मर्यादित, मृदुभाषी और मजबूत संकल्प शक्ति वाला राजनेता ना हिंदुस्तान में पैदा हुआ था और ना आज है। अलग ही छवि थी, अलग ही व्यवस्थाएं थी और साथ ही साथ अलग ही संकल्प शक्ति थी। और ये अटल बिहारी वाजपेयी की सोच थी कि जब उन्नीस सौ चौरासी में दो सांसद थे भारतीय जनता पार्टी के, गुजरात से ए के पटेल और आंध्र प्रदेश से रेड्डी, तब भी ये चर्चा होती थी कि आगे कैसे बढ़ेंगे। तब उन्होंने कहा था कि एक समय आएगा जब भारतीय जनता पार्टी देश में सबसे बड़ी पार्टी होगी, और आज भारतीय जनता पार्टी देश ही नहीं बल्कि विश्व की सबसे बड़ी पार्टी, कार्यकर्ताओं के मामले से और सदस्यों के मामले से ये बड़ा उपलब्धि है। और साथ ही साथ जो संकल्प उन्होंने लिए थे, चाहे राम मंदिर निर्माण की बात करें, चाहे जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 की बात करें और चाहे समान नागरिक संहिता की बात करें, ये सपने उनके थे, जिसमें से दो सपने पूरे भी हो चुके हैं।
सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से राम मंदिर का निर्माण हो चुका है। 5 अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उसका शिलान्यास किया था, तब से लगातार निर्माण कार्य जारी है। और साथ ही साथ 370 की जो अनुच्छेद था उसको भी जम्मू कश्मीर से हटा दिया गया। और जम्मू कश्मीर में जो लोग विकास की पटकथा के लिए बेचैन थे, जो विकास की धारा में नहीं आ पा रहे थे, जो पैसा केंद्र सरकार से दिया जाता था उस पैसे को किस तरह दुरुपयोग होता था, और आ, तब भी कश्मीरी विकास की राह जोड़ते थे। और जब विकास नहीं होता है, आदमी साक्षर नहीं होता है, पैसा नहीं होता है, तो वही कारण रहा था कि कश्मीर में आतंकवाद लगातार पनपता जा रहा था। और इस आतंकवाद की जो डोर थी, जो उसको काटने का काम इस धारा को हटाने के बाद किया गया। अब कश्मीर में रोजगार भी है, व्यवस्थाएं भी है, विकास भी है, और साथ ही साथ वहां का नागरिक विकास की मुख्य धारा में आकर समझ सकता है कि हम भारत के ही अंग हैं। क्योंकि पहले उनको लगता ही नहीं था, एक मनोविचार था, एक मनोधारणा थी और एक मानसिकता थी कि हम भारत में तो है पर भारत के अंग नहीं है। पर उस धारा और अनुच्छेद हटने के बाद ये स्पष्ट हो चुका है कि हाँ, हम उनकी मनोधारणा की बात करें, चाहे मानसिकता की बात करें, चाहे विचार की बात करें, उनको पता चल गया है कि अब विकास की मुख्य धारा में है और अब हम भारत में ही हैं। तो ये अटल बिहारी वाजपेयी का सपना हुआ करता था और, और सपना उन्होंने पूरा भी किया। और जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2014 में सरकार बनाए थे तो उन्होंने कहा था कि जो हमारे भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक रहे हैं, चाहे हम दीनदयाल उपाध्याय की बात करें, चाहे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की बात करें और चाहे अटल बिहारी वाजपेयी की बात करें, ये वो नाम है जिन्होंने हमेशा देश हित को सर्वोपरि समझा। और देश हित को सर्वोपरि समझने के साथ साथ वो जानते थे कि जो भी हमारे देश में बेहतर हो सकता है वो आने वाले समय में बीजेपी ही करेगी, और जैसा कि अब होता भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो उनके सपने थे उन सपनों में से दो पूरे हो चुके हैं। आने वाले समय में तमाम तरह के और कानून बनाए जाएंगे, क्योंकि देश का विकास जरूरी है और अगर भारत को विश्वगुरु बनाना तो तमाम तरह के यहाँ पर कठोर निर्णय लेने होंगे। हर निर्णय हर इंसान के लिए खराब नहीं होता और हर निर्णय हर इंसान के लिए अच्छा नहीं होता। निर्णय से अपने आप का सामंजस्य बैठाना और निर्णय की परिपाटी को समझना भी बहुत जरूरी होता है। और अटल बिहारी वाजपेयी अपने निर्णयों की परिपाटी को आम जनता तक समझाने में बहुत माहिर थे। वो जानते थे कि लखनऊ की जनता का दिल क्या चाहता है, वो जानते थे कि उत्तर प्रदेश की जनता का दिल क्या चाहता है, वो जानते थे हमारे देश की जनता का दिल क्या चाहता है, क्या जरूरी है, क्या विकास के साथ साथ हमको क्या चाहिए, हमको मजबूती चाहिए, साथ ही साथ भारत को वैश्विक पहचान भी चाहिए और भारत को सुरक्षा की दृष्टि से मजबूत करना है। इसलिए उन्होंने तमाम देशों के प्रतिबंधों के बावजूद पोखरण में परमाणु परीक्षण किया। तमाम तरह की बातों के बावजूद, तमाम तरह के सुरक्षा नीतियों के बावजूद जब कारगिल में कब्जा हुआ द्रास चौकी पर, तब वहां पर भी ऑपरेशन विजय के तहत जीत हासिल की गई। अटल बिहारी वाजपेयी जो शब्द है, हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा, ये मैं शब्द नहीं है, इन शब्दों को वो स्वयं जीते थे। इन शब्दों को अगर जीवंत करने का एक शानदार उदाहरण अगर आपको देखना हो तो वो स्वर्गीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे, जिन्होंने आज एक ऐसा उदाहरण प्रस्तुत किया है आम जनता के लिए और साथ ही साथ राजनीति के लिए, भारतीय राजनीति के लिए कि नेता ऐसा होना चाहिए, नेता वैसा होना चाहिए जो कि आम जनता के दुख को भी समझे, दर्द को भी समझे और ना किसी के लिए कटाक्ष करे और ना विरोधियों को भी उसको कटाक्ष सुनने की जरूरत पड़े। क्योंकि विरोधियों के नेता होना अलग बात है, पर विरोधियों के प्रिय नेता होना अपने आप में बड़ी बात है। और जब विरोधी किसी सत्ता पक्ष के नेता की तारीफ करे तो मान लीजिए कि उसकी छवि, उसके सिद्धांत और वो शख्सियत अपने आप में कितनी बड़ी होगी कि मैंने आपको पहले भी बताया कि अटल बिहारी वाजपेयी की व्याख्या करना, उनके बारे में बताना ये शब्दों में संभव नहीं है। वो आज देश को ज़रूरत है कि अटल बिहारी वाजपेयी जैसे ऐसे ही और नेता आगे निकल के आए जिनको देश में निष्काम, निस्वार्थ सेवा समर्पण के लिए जाना जाए। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगर बात करें, उस पटकथा पर चल रहे हैं कि जो कि उन्होंने अभी किया है, उन्होंने दो सपनों को पूरा किया है और आगे कौन-कौन से और महत्वपूर्ण यहाँ पर काम होंगे, कानून बनेंगे और पटकथा क्या आगे बढ़ेगी ये वक्त बताएगा। पर एक बात तो साफ है कि अटल बिहारी वाजपेयी के पद चिन्हों पर चलकर देश का जो विकास हो सकता है वो आज के समय में लगातार जारी है और यही अटल बिहारी वाजपेयी की सच्ची श्रद्धांजलि है। क्योंकि अगर हम चाहते हैं कि हमारा देश विश्वगुरु बने, उसके विश्वगुरु बनने के लिए हमको अपने बनाए हुए जो पुराने हमारे नेता रहे, राजनीति रहे हैं, उनके बनाए हुए सिद्धांतों पर चलना बहुत जरूरी है। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर से नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।